हाय फ्रेंड्स, मैं ARTI, online preparation with ARTI में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है आपका DLED को लेकर के है। जिन लोगों ने NIOS से DLED किया है उसकी एक न्यूज़ आपको हम बताना चाह रहे हैं जो आज के दैनिक जागरण पेपर में आई हुई है। आप देख ही रहे हैं कि पात्रता के फेर में फंसे देश के करीब 12 लाख शिक्षक, चल रहा है इसमें विवाद। देखिए, जो ये विवाद स्टार्ट हुआ है वो कहाँ से स्टार्ट हुआ है, तो आपको पता है कि जो ये विवाद है वो बिहार से शुरू हुई है, क्योंकि बिहार में जो है प्राइमरी लेवल की 1 लाख के समथिंग वैकेंसी आने वाली है और उसमें जो है बिहार सरकार ने जिन लोगों ने NIOS से DLED किया है उनकी मान्यता को मानने से अस्वीकार कर दिया है और इसके बदले में जो जिन लोगों ने NIOS से DLED किया है वो टीचर अब जा चुके हैं कोर्ट। तो यहाँ पे देखते हैं दूसरे राज्यों में भी दिखी सुगबुगाहट। तो दूसरे राज्यों में भी इसकी सुगबुगाहट जो है वो दिखने लगी है, क्योंकि 18 माह का प्रशिक्षण शिक्षकों की न्यूनतम अर्हता में नहीं किया शामिल। चलिए आइए पूरी इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं, लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर करिए। तो देखिए यहाँ पे जो न्यूज़ है वो आपके सामने आ रही है, नई दिल्ली से न्यूज़ निकल के आ रही है कि देश के करीब 12 लाख अप्रशिक्षित शिक्षकों ने तय समय में नया प्रशिक्षण पूरा करके भले ही अपनी मौजूदा नौकरी को जाने से बचा लिया है, क्योंकि DLED जनरली उन्हीं लोगों के लिए कराया गया था, उन टीचरों के लिए कराया गया था जो अनट्रेंड हैं, यानी कि जो लोग अप्रशिक्षित थे, जिन्होंने कोई प्रशिक्षण कोई भी ट्रेनिंग नहीं ली थी टीचिंग की, तो उन लोगों के लिए DLED कोर्स कराया गया था। तो उन लोगों ने DLED कोर्स कर लिया और उनकी जॉब बच गई, क्योंकि जो लोग अप्रैल 2019 के बाद अनट्रेंड रहते तो उनको टीचिंग में नहीं रहने दिया जाता, उनको अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ता। लेकिन भविष्य में उनकी राहें फिलहाल बंद हैं। इस पे थोड़ा सा गौर करिएगा कि भविष्य में जो उनकी राहें हैं, DLED यदि ये सोच के किया गया कि आगे चल के जॉब के लिए भी ये मान होगा, तो यहाँ पे थोड़ी मुश्किलें आ रही हैं। वजह है कि स्कूलों में पढ़ाने वाले शिक्षकों को NCTE यानी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद जो है उसकी अर्हता का एक नियम है, जो NCTE होती है उसकी अर्हता का एक नियम होता है, ठीक है ना। और इस और इसके तहत जो नियम है उसके तहत 2 साल का DLED यानी डिप्लोमा इन एलिमेंट्री जो एजुकेशन होता है, ठीक है ना, करने वाले इसके पात्र हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे बड़ी बात ये आ रही है कि यहाँ पे 2 साल का NCTE ने मान्यता एक रखी है, अपना एक अर्हता एक नियम रखा है कि जिन लोगों ने 2 साल का DLED किया है वो हर एक जॉब के लिए, टीचिंग जॉब के लिए एलिजिबल होंगे। लेकिन यहाँ पे NIOS ने जो DLED कराया है वो 18 महीने का कराया है। लेकिन यहाँ पे अगर बात की जाए तो NIOS ने अकेले ही DLED कोर्स नहीं कराया है, बल्कि NCTE ने अपनी इसमें परमिशन दी थी, सहमति दी थी, तभी ये कोर्स आगे बढ़ा भी था। चलिए आगे देख लेते हैं यहाँ पे।
कि ऐसे 18 महीने का विशेष DLED कोर्स करने वाले इस लाखों शिक्षकों के सामने एक नई समस्या खड़ी हो गई है और वह इस कोर्स के आधार पर कहीं दूसरी जगह नौकरी नहीं कर सकते हैं। अब ये भी कहा जा रहा है कि जिन लोगों ने NIOS से DLED किया है तो इस बेस पर कहीं दूसरी जगह जॉब नहीं कर सकते हैं। हालांकि इन सबके बीच देश भर के इन अप्रशिक्षित शिक्षकों को यह विशेष कोर्स कराने वाली मानव संसाधन विकास मंत्रालय की संस्था NIOS राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान, जहां से DLED ये कराया गया है, उनके साथ पूरी मजबूती से खड़ी है। यानी कि स्टार्टिंग में भी हमने देखा था जो इसका प्रोग्राम गाइड है उसमें भी मानव संसाधन विकास मंत्रालय और जो आपका एनसीटी है वो भी दोनों साथ में थे। लेकिन एनसीटी जो है अभी अठारह महीने के कोर्स को मानने से इनकार कर रहा है, लेकिन मानव संसाधन विकास मंत्रालय जो है वो अभी भी NIOS के साथ ही है। संस्थान का कहना है कि उनकी DLED के कोर्स में कोई कमी नहीं है। NIOS कह रहा है कि जिन्होंने DLED कोर्स कराया है उसमें कोई भी कमी नहीं है और वह DLED के दो साल के कोर्स जैसा ही है और सरकार ने शिक्षकों के शिक्षण अनुभव को देखते हुए उन्हें राहत देते हुए 18 महीने में कराया। एनसी यहाँ पे NIOS जो है वो अपना बात रख रहा है कि जो उसने DLED कोर्स कराया है वो जो अन्य DLED कोर्स होते हैं उन्हीं की तरह है, सिर्फ ये अठारह महीने का इसलिए करा दिया गया है क्योंकि ऑलरेडी ये जो टीचर हैं वो इस कोर्स को कर रहे थे और उनका जो शिक्षण अनुभव था वो भी इसमें जोड़ा जा रहा था, इसलिए इसको दो साल के बजाय अठारह महीने का करा दिया गया है। लेकिन जिसे एनसीटी भी मंजूरी है, एनसीटी ने मैं पहले कहा है कि एनसीटी और मानव संसाधन विकास मंत्रालय दोनों ही स्टार्टिंग में उन्होंने अपनी परमिशन दे दी थी इस कोर्स के लिए और एनसीटी ने मंजूरी भी दी थी और ऐसे में वह जिसके आधार पर कहीं भी नौकरी करने के लिए पात्र होंगे, जो चेयरमैन इसके हैं उन्होंने इस चीज़ को कहा भी था। लेकिन इस विवाद के बढ़ने पर जो एनसीटी है उसने अब चुप्पी साध ली है, यानी एनसीटी की तरफ से कोई भी प्रतिक्रिया नहीं आ रही है। और आ, इसका एक रीज़न ये भी है कि बिहार में एक लाख के समथिंग जो है वैकेंसी आने वाली है और I think आ भी गई होगी प्राइमरी लेवल की, और जिसके तहत जो जिन लोगों ने NIOS से DLED किया है चार से पाँच लाख जो लोग हैं टीचर हैं वो बिहार के ही हैं, तो वो लोग इस मामले को कोर्ट तक भी लेके जा चुके हैं और जो ये आ, केस है वो कोर्ट में चल रहा है अभी। देखते हैं जो भी निर्णय होगा आप तक के मैसेज पहुंच जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक बात स्पष्ट साफ हो चुकी है कि एनसीटीई और मानव संसाधन विकास मंत्रालय दोनों ने इसको अनुमति दी थी, तभी ये कोर्स कराया गया था। लेकिन मानव संसाधन विकास मंत्रालय अभी भी साथ में है, बट एनसीटी जो है वो बिल्कुल अभी शांत बैठा हुआ है, इसके बारे में कुछ भी अभी नहीं कह रहा है। तो ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और आप लोग उम्मीद का दामन बिल्कुल भी ना छोड़ें, हंड्रेड परसेंट कोई ना कोई सोल्यूशन तो निकलेगा। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।